पुनर विवा है हाँ यश पिटा आरती गलत नहीं है बलके इसने तो बहुत बड़ा बलिदान दिया है पलक और पायल इसे अपना ले इस आशा में अपनी पहचान को बुला कर किसी और का रूप लेना यह चोटी बात नहीं है यश ठीक है रही है मुझे अच्छी तरह याद है शादी के वक्त जब हमने आरती को अर्पिता का नाम दिया था तब साफ मना कर दिया था इसने लेकिन संधन जी के समझाने के बाद ही बड़ी मुश्किल से यह राजी हुई थी आज अगर इसने खुद होकर अर्पिता का रूप लिया है तो केवल इसलिए कि तुम्हारे बच्चों की मा बन सके मैं जानता हूँ कि तुम्हारा दिल दुखाय है लेकिन बभू ने जो कुछ किया है उसका इरादा गलत नहीं था माफ कर दो से माफ किजिएगा मैं आप से भी काना दर कर हूँ लेकिन बभूची मैं आर्टी जी को कभी माफ नहीं कर सकता बेटा एक बार ठंटे दिमांक से सोच कि देखे नहीं माफ कोई कुछ नहीं कहेगा यहाँ पे कोई भी आर्टी जी की तरफदारी नहीं करेगा मैं एक पल भी आर्टी जी को इस रूप में नहीं देखना चाता कोई इनसे कह दे कि यह अर्पिता की चीजों को वहीं रख दे जहां से यह लेकर आई है यह जिए आर्टी जी कोई विए आर्टी जी कोई फिसे दोच कोई पर देखेगा पुनर विवा है